हाय फ्रेंड्स, कैसे हो? Welcome back to my channel Karishma cake mantra. दोस्तों, कभी-कभी हमें ऑर्डर कंप्लीट करने की जल्दी होती है तो उस समय जल्दबाजी में हमसे कुछ छोटी-छोटी गलतियां हो जाती है। वैसे ही इस cake के ऑर्डर के टाइम मेरे साथ हुआ था। ऐसी जल्दबाजी में जब हमसे गलतियां होती है तो हमें डरना नहीं है, ठंडे दिमाग से सोचना है और उसको सुधारना है। ऐसी जल्दबाजी वाली गलतियां जो होती है ना, वो अक्सर फाइनल फिनिशिंग देते समय ही हो जाती है। चॉकलेट truffle Cake के ऊपर गनाश फैलाते समय मेरे साथ भी ऐसा जल्दबाजी वाली गलती का हादसा हो गया। मुझे एक साथ दो cake की ऑर्डर्स आई थी। ये वाला जो है वो चॉकलेट truffle Cake था। एक्चुअली मैंने गनाश बना लिया cake पर पोर करने के लिए और उसे रूम में रख दिया और दूसरे cake की मैं तैयारी करने लगी। दूसरे cake के तैयारी में मुझे ध्यान नहीं रहा और वो गनाश थोड़ा ठंडा हो गया और उसके कारण वो गनाश की कंसिस्टेंसी जो है वो थोड़ी thick होने लगी और मुझे याद नहीं रहा और मैंने वैसा ही thick गनाश जो है वो cake के ऊपर पोर कर दिया। तो वो गनाश cake के ऊपर आसानी से फैला नहीं और जब मैंने वो स्प्रेड किया तो उसके ऊपर थोड़े बबल्स दिख रहे थे। तो मैंने pallet knife से गनाश पोर किए हुए सरफेस के ऊपर texture इफेक्ट दिया। देखिए इस तरीके से पैलेट नाइफ को मैंने cake के सरफेस के ऊपर थोड़ा स्लैंटिंग पकड़ा है और सिर्फ टर्न टेबल को मैं घुमा रही हूँ। ऐसे हमें आ, cake के सरफेस के ऊपर texture इफेक्ट देना है palette knife से। Palette knife use करने के वजह से cake के सरफेस के ऊपर जो गनाश के ऊपर बबल्स दिख रहे थे ना, वो भी अभी दिख नहीं रहे हैं। आप वो विडिओ में देख सकते हो। इस तरह मैंने पैलेट नाइफ का यूज़ करके जो प्रॉब्लम क्रिएट हुआ था उसको सॉल्व किया है। और फिर स्टार नोज़ल यूज़ करके मैंने cake को डेकोरेट किया है क्रीम से। वैसे तो ये बड़ा प्रॉब्लम नहीं था, शायद कस्टमर को cake मिलने के बाद समझ में भी नहीं आता, लेकिन अक्सर हमें ऐसे लगता है कि हम जो cake कस्टमर को डिलीवर करते हैं वो बड़े फिनिशिंग के साथ कस्टमर को दे और वो इतना बढ़िया दिखे कि उसे देखकर कस्टमर खुश हो जाए। मुझे भी ऐसा ही लगता है, इसलिए मैंने पैलेट नाइफ वाला जुगाड़ लगाया और cake को फाइनल फिनिशिंग देकर फिर डेकोरेट किया है। दोस्तों, हमें ये हमेशा याद रखना है कि जब प्रॉब्लम आते हैं तो वो सॉल्यूशन और नई सीख लेके आते हैं, तो हमें पैनिक नहीं होना है और उस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करना है वो सोचना है। अगर लास्ट मोमेंट पर जल्दबाजी में हमसे cake की फिनिशिंग डिस्टर्ब हो जाती है या cake के डेकोरेशन में कुछ प्रॉब्लम हो जाता है तो उसे कैसे सुधारना है उसकी पॉसिबिलिटीज़ हमें तुरंत सोचनी चाहिए, जैसे कि अभी मैंने आपको करके दिखाया। तो आप कोई भी प्रॉब्लम हो जाए कस्टमर को कॉन्फिडेंटली बढ़िया cake ही डिलीवर कर पाओगे। ये आप हमेशा याद रखिए कि अपना cake जो है वो टेस्ट और क्वालिटी में एकदम बढ़िया और लुक्स में भी एकदम सुपर से भी ऊपर होना चाहिए, क्योंकि वो शो स्टॉपर जो होता है, हमारा cake जो बनेगा वो एकदम बढ़िया बनाना है, ऐसे सोचकर ही हमें काम करना है, ताकि हम जो इतने मेहनत से cake बनाते हैं वो बनाने का हमें भी सेटिस्फेक्शन मिल जाए और कस्टमर जो उसके ऊपर मनी स्पेंड करता है वो भी खुश हो जाए। फिर मैंने cake की बॉर्डर जो है वो एन फोर्टी सिक्स नंबर के नोज़ल से स्टार फ्लावर्स बना के बनाई हुई है, आप देख सकते हो विडिओ में। फिर मैंने cake के ऊपर जो स्टार नोज़ल से मोदक वाली डिज़ाइन बनाई है उसके ऊपर गोल्डन वाले स्प्रिंकलर्स जो है, गोल्डन बॉल्स वाले स्प्रिंकलर्स वो लगाए हैं। दोस्तों, बहुत से लोग विडिओ देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे, तो मेरी आपको रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि नए-नए जो वीडियोस आएंगे उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अगर आपको वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। बड़े गोल्डन बॉल स्प्रिंकलर्स क्रीम के बनाए हुए मोदक के ऊपर लगाने के बाद फिर मैंने छोटे गोल्डन बॉल स्प्रिंकलर्स को टेक्सचर किए हुए गनाश के ऊपर भी स्प्रिंकल किया है, उससे हमारा cake और भी ब्यूटीफुल लगेगा। मार्केट में अलग-अलग टाइप के एडिबल स्प्रिंकलर्स अवेलेबल होते हैं। आप टाइम टू टाइम अलग-अलग स्प्रिंकलर्स को यूज़ करके आपके cake की खूबसूरती बढ़ा सकते हो। इस तरह मैंने ये cake का डेकोरेशन कंप्लीट करके फिर इसके साथ में दूसरी जो ऑर्डर आई थी वो भी सक्सेसफुली कंप्लीट कर दी। देखिए अभी अपना चॉकलेट truffle Cake जो है वो कंप्लीट हो गया है। दोस्तों, कैसा लगा आपको मेरा ये जुगाड़ और cake की डिज़ाइन कमेंट बॉक्स में ज़रूर डाल दीजिए। Thank you for watching video. जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट विडिओ में, तब तक के लिए हैव अ नाइस टाइम।